विडियो में हम देखने वाले हैं Car Info RTO Vehicle Information App यह क्या है, इसको कैसे चलाना है और क्या-क्या यूज है तो आपको नाम से ही पता चल रहा हो कि Car Info मतलब Car से जोड़ी हुई जानकारी के लिए अप है इसमें आपको आप Car की Valuation, Resale Value भी निकाल सकते हैं जो खास फीचर इसके मुझे समझने आए और इसके अलावब आप Car के नंबर से सच कर सकते हैं उसकी जानकारी के उसका नाम क्या है और Insurance वगए उसका हुआ है नहीं हुआ है उसकी उपर में Car की उपर में कोई चलान तो नहीं है उसकी पुर्रीबियस हिस्ट्री वगए आप देखना चाहें तो देख सकते हैं यह सारा कुछ आप इसके अंदर में कर सकते हैं कैसे करना है क्या करना है आईए शुरू करते हैं वीडियो को और देख लेते हैं दोस्तों Car Info नाम से यह एप है RTO Vehicle Info एप और इसके जो डाउनलोड की बात करें तो पांच करोड़ डाउनलोड है चलिए इसको ओपन करके देख लेते हैं ओपन करने के बाद में इस तरह का आ जाता है Get Started पर क्लिक कर दीजे इसके बाद में चार आप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं आपको सबसे पहले तो ज़्यादा दर लोग वीकल ओनर होते हैं तो आप वीकल ओनर भी कर सकते हैं Car by dealer है तो वो भी स्रेट कर सकते हैं जो भी आपका है वो क्लिक कर दीजे करने के बाद में आपको आपको अपकी location आपको डाल देनी है कि आपकी क्या location है तो मैंने अपने यहाँ जबल पर डाल दिया है अडिया दोस्तों यह हमारा car info app का जो है main आपको home page देखने को मिल जाता है इस तरह का इसमें आपको पहले तो यहाँ पर कुछ option देखने को मिल जाते हैं जैसे कि आप यहाँ पर आप अपना vehicle सर्च कर सकते हैं किसी के vehicle की information सर्च करनी है तो vehicle सर्च पर क्लिक कर दीजे करने के बाद में यहाँ पर आपको वीकल का number डाल देना है और search पर क्लिक कर देना है सर्च होने के बाद में उपर उसका आपको नाम देखने को मिल जाएगा नाम में हलकी हलके से dot बगर मिलेंगे कुछ आपको अक्षर यहाँ पर missing मिलेंगे लेकिन आप नाम को देखके एक अनजा लगा सकते हैं कि उसका नाम क्या है इसके अलावा यहाँ पर आपको उसका number देखने को मिल जाएगा उसका model दिख जाएगा गाड़ी का कौन सा model है PSU इसका expired है कि नहीं है आप यहाँ से इसका चलान सर्च कर सकते हैं और search service भी देख सकते हैं सर्च service हलाकि यहाँ paid है चलान आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि कोई चलान तो नहीं है इस गाड़ी की पर में फिलार अभी कोई भी नौ चलान फाउन दिखा रहा है तो यहाँ पर आपको इस गाड़ी की उपर कोई भी चलान नहीं है दोस्तों इसके लावा दोस्तों यहाँ पर आपको जो वीकल हमने सर्च कर ली information मिल गई अगर आपको उसके बारें पूरी detail चाहिए तो वहा पर आपको उसका number डाल देना है vehicle number तो यहाँ पर आप दोस्तों direct या तो car का vehicle का number डाल दीजे या फिर आप यहाँ पर जो है vehicle सर्च करेंगे तो भी number डालने के बाद में आपको ब्रांड है आपको brand सर्च कर लेना है करने बाद में आपको iska model कौन सा है वो select कर लीजे कब आपका registered है vehicle उसके आप select कर लीजे year इसकाRS कर लीजे इस के आपको कित्ते km चल्चुकी है उस पर click कर दीजे करने के बाद में वैलिट करेगा आपके कार की वैल्यू और यहां पर आपको उसके कार की वैल्यू आपके देखने को मिल जाती दोस्तां इसके लावा अगर आपके जो है कंडीशन कार की कैसी है अगर फियर कंडीशन है तो यहां पर अलग प्राइज है गुड कंडीशन है त एक्सिलेंट कंडीशन है तो अलग प्राइज है तो यह आप हिसाब से जो है कार की वैल्यूशन निगा सकते हैं शेम तरीके से आप बाइक और स्कूटर की भी वैल्यूशन यहाँ पर निकाल सकते हैं सेल वैल्यू कितनी होगी कार इंश्रेंस का ऑप्शन है दूस्तों बाइक इंश्रेंस का है जो कि आपको एको से टायप हैं का उससे जाकर आपका सर्च हो जाएगा इसके रावा सर्विस हिस्ट्री जो है उसकी आप यहाँ पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं गैट इंस्टेंट लोन का ऑप्शन भी यहाँ पर दिया गए है दूस्तों तो यहीं सारी चीजें दूस्तों फास्टेक का इसके दावा आपको ट्रेप्रिकॉडर फास्टेक सेल यूर कार वगरा वगरा ऑप्शन दीए लेह हैं इनको आप यूज करके इसमें इसकी चीज को विला यूटूब चैनल में स्टे रहोगा